हालो गाइज वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल एंड काफी समय से मैं कोई वीडियो ऐसे अक्टिवली नहीं डाल पा रहा हूं छोटे-छोटे सौट सी बना रहा हूं लेकिन आज इंटरनाशनल वोमेंस टे हैं जैसा कि आप जानते हैं तो सभी जितने भी हमारी महिला दर् हैं और आप सभी को एगन अंतराश्टिय महला दिवस की हार्दिक सुपकामना हैं तो अभी मैं विपार्ड में हूं यहां के बड़म पुत्र होस्टल में और इस अंतराश्टिय महला दिवस के ऊपर मैंने कुछ पंक्तिया लिखी हैं इस पैसली मा के लिए है और हम जानते हैं कि मा के फिलिंग्स अब के लिए एक जीस होती है और I think I hope कि आपको अच्छी लगेंगी आपके दिल के चूहेंगी बहुत स्दिपल लाइन से और मा भी बहुत सिंपल होती है लेकिन वो हमारे अंदर जो भी complexity होती है उसको समझ लेती है जीवन के हर पल में उनका महत बहुत जादा है तो ये पंक्तियां उनको समझने के लिए या उनके लिए पूर्ण नहीं है लेकिन एक छोड़ा सा प्रियास है मा कहां से लाती हो इतनी सकती मा कहां से लाती हो इतना प्यार कहां से लाती हो इतना समर्पन और कहां से लाती हो इतना त्याग रोज सबेडे उठकर हम सभी की माज जो है दिन बर जो सुबह सुबह जैसे ही सुबह होती है वो सुबह सुबह उठके अगर में बहुत सारे काम होते हैं और वो काम में लग जाती है तो रोज सबेडे उठकर और लेकर ईश्वर का नाम बिना स्वार्थ के लग जाती है जैसे कि हम लोग को कोई बिमारी होती है तो हम लोग उसका बहाना बना लेते हैं लेकिन मा को मा ने आज तक कोई बहाना नहीं बनाया तुम्हें ना देखा मैंने करते बिमारी का कोई बहाना जैसे हम बच्चे करते हैं ओड के चद्दर जट सोचाना नहीं तुम्हारी कोई इक्षा है। असल में मा की कोई special इक्षा नहीं होती बलकी बच्चों के लिए ही उसने बच्चों को जीवन को ही उन्होंने अपना माल लिया है। आती है सबसे गहरी नीन हर संकट में बनती हो तुम सबसे पहली उम्मीद जैसा कि अगर हम कहीं चोट भी खा जाते हैं तो हमारे मुझ से सबसे पहले मा का ही नाम निकलता है हर मुश्किल में आती हो सबसे पहले तुम ही याद मा मुझको तो तुम लगती हो ईश्वर की कोई परियाद दाने बाद ये छोटी सी पोएम डेडिकेटर है सभी माओं को जिसकी बज़े से जो है ये दुनिया आज इस लेबल तक पहुंच चपाई है ठीक है तो तैंक यू टू अगर आपको ये पोएम अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और शेयर करें और ये उन सभी माओं के लिए जिनकी वज़े से हम आज यह आ रहें धन्यवाद